तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे क्या पूछा गया है। Name three liquids which when tested in the manner shown in figure 14.9 may cause the magnetic needle to deflect. हम यहाँ पे क्या लेना है, तीन लिक्विड्स लेने हैं, हमें उसके नाम बताने हैं। अगर हम यहाँ पे इसको टेस्ट करते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, मैग्नेटिक नीडल है वहाँ पे क्या करेगी, डिफ्लेक्ट करेगी। तो मैग्नेटिक नीडल यहाँ पे कब डिफ्लेक्ट करेगी, जब वहाँ पे करंट होगा। करंट कब होगा, जब यहाँ पे हम तीन कंडक्टिंग लिक्विड्स लेंगे। यहाँ पे हमने क्या रखा है, पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे जो हमें फिगर दे रखा है इसमें क्या क्या है। यहाँ पे हमें एक बीकर दे रखा है, हमें यहाँ पे एक बैटरी दे रखी है, पॉजिटिव नेगेटिव। ये हमारा पॉजिटिव साइड होगा, ये नेगेटिव। जो पॉजिटिव साइड होता है उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, एनोड बोलते हैं। नेगेटिव साइड को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, कैथोड बोलते हैं। और यहाँ पे हमारा क्या लगा है, यहाँ पे हमारा लगा है कंपास। कंपास जो होता है छोटे से छोटे करंट को यहाँ पे क्या कर सकता है, देख सकता है। वहाँ पे होता क्या है, हल्की सी भी वहाँ पे अगर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगी तो वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, और मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है तो जो कंपास की निडल है वो डिफ्लेक्ट करती है, क्योंकि जो कंपास की निडल होती है वो यहाँ पे क्या होती है, मैग्नेट की बनी होती है। और हम यहाँ पे कंडक्टिंग सॉल्यूशन लेना है, तो वही कंडक्टिंग सॉल्यूशन के हमें यहाँ पे तीन नाम बताने हैं। तो पहला हम यहाँ पे क्या ले लेंगे, विनेगर ले लेंगे। क्या ले लेंगे यहाँ पे, विनेगर ले लेंगे। विनेगर में क्या होता है, एसिटिक एसिड होता है, जो यहाँ पे इस लिक्विड को क्या करेगा, कंडक्टिंग बना देगा, बट इतना नहीं बनाएगा कि यहाँ पे हम बल्ब लगा के उसको ग्लो कर सकें। बस इतना करेगा कि यहाँ पे कंपास की जो निडल है वो डिफ्लेक्ट कर सके। इसलिए हम इसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, वीक इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको यहाँ पे, वीक इलेक्ट्रोलाइट। जितने भी यहाँ पे मैं नाम लूंगा वो यहाँ पे वीक इलेक्ट्रोलाइट होंगे, क्योंकि ये यहाँ पे आयंस तो बनाएंगे, ये यहाँ पे आयंस तो बनाएंगे पर इतने नहीं बनाएंगे जो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बन सके। तो सेकंड हम यहाँ पे लेंगे, सेकंड ले लेते हैं लेमन जूस। तो लेमन जूस में हमारा यहाँ पे क्या होता है, लेमन जूस में हमारा होता है सिट्रिक एसिड। क्या होता है, सिट्रिक एसिड। तो यहाँ पे मैं नाम ले लेता हूँ सिट्रिक एसिड। तीसरा हम यहाँ पे क्या लेंगे, सी वाटर लेंगे। इसमें भी यहाँ पे जो होता है इलेक्ट्रोलाइट्स काफ़ी वीक होते हैं, इसमें सॉल्ट की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से यहाँ पे ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाता है। फोर्थ यहाँ पे हम टैप वाटर लेंगे, इसमें भी यहाँ पे मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से ये भी आयंस बना सकते हैं थोड़े बहुत। और फिफ्थ यहाँ पे हम चाहे तो एसिड रेन ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे मैंने यहाँ पे तीन ही पूछे थे, यहाँ पे मैंने पांच बता दिया, आप इनमें से तीन कोई सा भी लिख सकते हैं। होप आपको ये वाला आंसर समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन।